नमस्कार दोस्तों, मैं विमलेश गौतम और आप देख रहे हैं ट्रिपल BBB Overseas. दोस्तों, अभी हमने एक वीडियो अपलोड किया था एसएससी ट्रेनिंग के लिए, उसमें अभी हमारे पास में लास्ट बैच है। अभी आज मंडे है, आज हमने क्लाइंट से एक बार और बात की है और अभी जो डेट हमें एक तारीख की मिली है, हम एक या दो दिन उसमें और एक्सटेंड कर सकते हैं। मतलब इस हफ्ते हम उन प्रोफाइल्स के ऊपर काम कर सकते हैं जो लोग भी इस बैच में जाने वाले हैं। जो अभी 40 Pre Approved Order है हमारे पास में, जो अभी इस बैच में जाने वाले हैं 40 लोग, सिर्फ उनके लिए ये डिमांड है। और अभी इसके बाद फिर अगला बैच कब होगा उसका हमें कोई आइडिया नहीं है, क्योंकि जब तक क्लाइंट की तरफ से हमें गाइडेंस नहीं आएगा तब तक हम इसके बारे में कुछ नहीं बोल सकते हैं। अभी फ़िलहाल हमारे पास 40 लोगों की आवश्यकता है और उसके लिए हमें इस हफ्ते का समय मिला है। एक तारीख लास्ट डेट मिली थी, लेकिन अभी एक दिन या, या दो दिन हम और एक्सटेंड कर सकते हैं। मतलब कि इस हफ्ते के अंदर हम जो फाइल सबमिशन करेंगे वो सबमिशन हो सकता है। ट्रेनिंग के लिए सिंगापुर के लिए 40 लोगों की वैकेंसी है। अब उसमें से जो ट्रेड है वो सेम ही है। अभी इस टाइम पर प्लम्बर की ट्रेड थोड़ी ज़्यादा है, उसके हिसाब से रहेगा। प्लम्बर, स्टील फिक्सर और पाइप फिटर, इनके लिए अभी डिमांड है। और ये टोटल 40 की संख्या, इसमें ज़्यादा क्वांटिटी नहीं है। सेम कंडीशन है, यूपी, बिहार, बंगाल के लोग इसमें अप्लाई नहीं करेंगे। लेकिन अभी कई कैंडिडेट्स इसके लिए ऊपर कमेंट करते हैं कि यूपी, बिहार, बंगाल के लिए कब आएगा। दोस्तों, ये हमारे हाथ में नहीं होता है, ये क्लाइंट की तरफ से डिमांड होती है। क्लाइंट ने अगर कहा कि हमें यहाँ के बंदे चाहिए तो हमें वही प्रोवाइड करना होता है। ये डिमांड हमारे हाथ में एक परसेंट भी नहीं है। क्लाइंट ने कहा और एमओएम जिसको वीज़ा देने के लिए रेडी हो, हम उनके डॉक्यूमेंट्स को डेफिनेटली आगे प्रोसेस कर सकते हैं। इसमें हमारी तरफ से कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, कोई पक्षपात या कोई भेदभाव नहीं है। कंपनी की तरफ से, एमओएम की तरफ से, सिंगापुर गवर्नमेंट की तरफ से जो रूल्स हैं, नियम हैं, उसको फ़ायदा, उसको फॉलो करते हुए, ध्यान में रखते हुए हम काम कर रहे हैं। इसलिए जो उनका इंस्ट्रक्शन है कि यूपी, बिहार, बंगाल के लोग इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे, तो हमें सेंटेंस उसमें यूज़ करना पड़ा। और रही बात अभी इसमें 40 लोगों के कोटा में इंडिया के बाकी स्टेट के लोग अप्लाई कर सकते हैं ट्रेनिंग के लिए। अभी हमारा ये लास्ट बैच है, इसके बाद अगला बैच कब बनेगा उसका हमें कोई आइडिया नहीं है। जब भी होगा हम वीडियो के माध्यम से आपको अपडेट करेंगे। फ़िलहाल के लिए ये एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, जो लोग भी सिंगापुर जाना चाहते हैं वो लोग इस बैच में ज़रूर जाएं, क्योंकि इसके बाद अगला बैच बिल्कुल भी नहीं है। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ रहेगी जो लोग प्लान कर रहे हैं उनके लिए, या जो लोग वीडियो को अभी देख रहे हैं उनके लिए, जिनको भी सिंगापुर जाना है, सिंगापुर में करियर बनाना है, चाहे वो एज अ कंस्ट्रक्शन वर्कर बनाने वाले हों या फिर एसपास प्रोफाइल के लिए फ्यूचर प्लानिंग के हिसाब से जाने वाले हों, या ड्राइवर प्रोफाइल के लिए जाने वाले हों, या ऑपरेटर्स के लिए जाने वाले हों, या फिर कंस्ट्रक्शन में दूसरी प्रोफाइल्स के लिए, लेकिन वीज़ा कंस्ट्रक्शन वर्कर में एज अ ट्रेड, जैसे इस ट्रेड का एक्सपीरियंस लेने के बाद फिर वो अपने जैसे इलेक्ट्रीशियन, वेल्डर प्रोफाइल में जाने वाले हों, बट एंट्री उनको as a plain construction worker के रूप में करनी हो। तो जो लोग भी अप्लाई करना चाहते हैं वो लोग डेफिनेटली प्लान कर सकते हैं। ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है क्योंकि ऐसा अवसर बार बार नहीं आएगा। अभी हमारे पास में चांस है, आज 29 है, 5 डेज़ हैं। जो लोग भी प्लान करके आएंगे उनको हम इस बैच में ज़रूर पुट कर सकते हैं। और अभी सिर्फ 40 लोगों का बैच बन सकता है मैक्सिमम, उससे ऊपर एक भी वैकेंसी नहीं ले सकते हम। तो जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं ऑफिस विजिट करें, टीम से कोऑर्डिनेट करें। ऑफिस में कोऑर्डिनेट करने का टाइम 10 टू 6 पी एम होता है, मंडे टू Saturday. छुट्टी के दिन कॉल नहीं करेंगे, छुट्टी के बाद कॉल नहीं करेंगे, आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। और बेटर ये होगा कि अगर आप ऑफिस विजिट करें डॉक्यूमेंट्स कैरी करके, और जो लोग भी सिंगापुर जाना चाहते हैं उसमें जो पेमेंट लगती है, एक्सपेंस होता है, वो स्टेप बाय स्टेप होता है, तो वो एक बार इन्फॉर्मेशन लेके जाएं। एग्रीमेंट होगा, प्रोसेस शुरू होगा, डॉक्यूमेंटेशन पार्ट शुरू हो जाता है, तभी से लेकर उसके बाद में हर एक स्टेप पर पेमेंट के स्टेप्स होते हैं, जैसे एग्रीमेंट के बाद फिर बाद में उनका ट्रेनिंग जो पूरा डिटेल आपको मिल जाएगा ए टू जेड। उसमें पाँच छः स्टेप्स होते हैं, उन सभी स्टेप्स के हिसाब से रेडी रहना होता है। तो जो लोग भी प्लान कर रहे हैं वो लोग टीम्स को कांटेक्ट करें, इन्फॉर्मेशन लें, टिकट बुक करें, ऑफिस विजिट करें। और अगर आप डायरेक्टली ऑफिस भी विजिट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको सपोर्ट ज़रूर मिलेगा। तीन तारीख तक भी आप प्लान करेंगे तो भी इसमें हो सकता है। अभी ये राइट now हमारे पास में कोटा है, वैकेंसी है, Pre Approved Order है। मीन्स Pre Approved Order का मतलब है कि अभी हमारे पास में क्लाइंट ने ऑलरेडी कहा कि इन लोगों की जॉब पहले से सिक्योर होगी, सिर्फ हमें सर्टिफिकेट का वेट करना होगा। सर्टिफिकेट आते ही इमीडिएटली इनका वीज़ा अप्लाई हो जाएगा। इनके लिए हमें फ्यूचर में जॉब सर्च करने की आवश्यकता नहीं है, इनकी ऑलरेडी हमारे पास में ऑर्डर है, कंपनी की तरफ से डिमांड ऑलरेडी आ चुकी है 40 लोगों की, और वो वैकेंसी के हिसाब से जैसे भी सर्टिफिकेट मिलेगा विद इन वन या टू डेज में हम वीज़ा अप्लाई कर देंगे। तो ये Pre Approved Order का फ़ायदा होता है कि हमारे पास ऑलरेडी जॉब है और जब भी कोई कैंडिडेट इसमें अप्लाई करेंगे तो उनका जिस दिन वो एग्रीमेंट करेंगे उस दिन से ही जॉब फिक्स मान लीजिए। और हाँ, यहाँ पर एक चीज़ है, कोई भी कैंडिडेट जो लोग भी जाना चाहते हैं उनसे एक निवेदन है कि एक बार प्रॉपर तरीके से आर एन डी करें, सही से समझें कि उनको सिंगापुर में जाना है, क्या उनका स्कोप हो सकता है, ट्रेनिंग में जो चीज़ें हैं उसको प्रॉपर एक्सेप्ट करना होगा। कंस्ट्रक्शन वर्कर की प्रोफाइल है, कोई बहुत बड़ी एसपास की या कोई हाई फाई ऑफिशियल जॉब नहीं है, कंस्ट्रक्शन वर्कर की प्रोफाइल है, लेकिन फ्यूचर के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। गेटवे सिंगापुर में गेटवे मान लीजिए एंट्री करने के लिए आपको बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। प्रॉपर माइंड मेकअप करने के बाद ही इसमें अप्लाई करें, क्योंकि कई बार ऐसा हुआ, बीच में कुछ बार ऐसा हो चुका है कि एक दो लोगों को बीच में कंफर्टेबल नहीं होता है, तो बीच में अगर वो चेंज करते हैं माइंड तो डिफ़िकल्टी होती है, क्योंकि जब भी हम कोई काम करते हैं उसके लिए पूरा समय देना बहुत ज़रूरी है। समय देने के लिए पहले आप आर एन डी करें कि आप उसमें फिट होते हो कि नहीं, उसके बाद ही आगे जाएं। तो 40 लोग चाहिए, रिस्पॉन्सिबल लोग चाहिए, जिम्मेदार लोग चाहिए, और जो लोग सिंगापुर में अपना करियर बनाने का ड्रीम देखते हो, ड्रीम देखने के साथ साथ में उसके लिए प्रयास भी करते हो, ऐसे लोगों की आवश्यकता है।
एज लिमिट 20 साल से लेकर 40 साल के बीच में 40 46 साल तक भी चल सकती है। 44, 45 तक भी चल सकती है 46 भी हो सकती है 46 पार नहीं होना चाहिए। Means 45 year 10 month 6 month 6 month 10 month 11 ऐसा करके होगा चलेगा। लेकिन 46 होने के बाद 46 मंथ 6 ईयर के ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। मैक्सिमम 46 ईयर होना चाहिए। मेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और क्वालिफिकेशन की कोई खास रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन अगर कोई टेक्निकल ट्रेड से हो तो उनके सर्टिफिकेट होंगे तो डेफिनेटली इसका वेटेज मिल सकता है। सैलरी की बात करेंगे तो सैलरी मिनिमम सैलरी 22 डॉलर मिलेगी, मैक्सिमम 35 भी मिल सकती है। और जो कि अगर मंथली अगर देखते हैं ओवर टाइम मिला के अप्रोक्सीमेटली 60 टू 1 लाख के बीच में सैलरी हो सकती है। डिपेंड करता है कि उनकी बेसिक सैलरी कितनी लगती है और उनको कितना Experience है। अगर उनको गल्फ Experience है तो डेफिनेटली 70, 80, 90 भी हो सकती है और बहुत ही अच्छा Experience है और ये मान लीजिए कि प्रोफाइल भी स्ट्रॉन्ग है तो डेफिनेटली उनको जितना ज़्यादा बेसिक मिलेगा उतने ही उनकी मंथली इनकम हो सकती है। तो सैलरी इनकम ये जो डिपेंड करती है उनके बेसिक सैलरी के ऊपर। ऑन एवरेज जो एंट्री करने वाले कैंडिडेट्स हैं उनको 60 के आसपास 60 70 के बीच में उनको मंथली इनकम मिल सकती है ओटी मिलाकर। सो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है क्योंकि जो प्लेन वर्कर होते हैं पीसीएम वर्कर उनके लिए ये जो सैलरी बनती है <clears throat> वो लगभग फिफ्टी थाउजेंड फिफ्टी फाइव थाउजेंड के आसपास बनती है। लेकिन यही सैलरी जो एसएससी वाले होते हैं उनकी सैलरी ज़्यादा होती है। डिटेल हम आपको ऑफिस में पूरा पॉइंट टू पॉइंट एक चार्ट के द्वारा कैलकुलेशन के हिसाब से सिखा दिखा सकते हैं। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, एक बार प्रॉपर तरीके से डीपली चीज़ों को समझेंगे तो आपको कैलकुलेशन समझ में आएंगे। और इसमें फूड नहीं मिलता है, एकोमोडेशन कंपनी प्रोवाइड करती है। सिंपल टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। फ़ायदा सिर्फ ये है कि इसमें जो बंदे जाते हैं, केवल सिर्फ ऐसा नहीं कि कंस्ट्रक्शन वर्कर, अगर आपको ड्राइविंग प्रोफाइल में जाना है वहाँ जाके चेंज कर सकते हैं एस पास के लिए, या फिर बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं जो कि मैंने एक वीडियो में सेपरेटली डिस्क्राइब किया हुआ, उसके हिसाब से आप प्लान कर सकते हैं। 40 वैकेंसी है, समय कम है, फाइव डेज़ का टाइम है। आप टीम को कॉन्टेक्ट करके ऑफिस विजिट करें। दोस्तों आप हमारा Telegram ग्रुप जरूर ज्वाइन करें क्योंकि उसमें सारी अपडेट्स को हम टाइमली अपडेट करते हैं। वीडियो हर वैकेंसी का नहीं बन पाता है, लेकिन Telegram ग्रुप में ज़रूर अपडेट करते हैं, तो जो लोग भी इंटरेस्टेड वो डेफिनेटली उसको ज्वाइन कर सकते हैं और उसमें जो अपडेट्स आते हैं उससे आगे का प्रोसेस कर सकते हैं। अगर ये वैकेंसी पसंद आई तो अपने दोस्तों को फॉरवर्ड कर सकते हैं, जिससे रिलेवेंट लोगों को इसका लाभ मिल सकता है, वो लोग भी इसका लाभ ले सकते हैं, प्लान करके हमारे ऑफिस आ सकते हैं, क्योंकि जितनी वैकेंसी जितनी डिमांड आगे फॉरवर्ड होगी उतने ही ज़्यादा लोगों को पता चल जाएगा इसके बारे में। तो आप इस वीडियो को फॉरवर्ड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे वीडियोस को लगातार देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी वाला ऑप्शन जरूर दबाएं, जिससे कि आपको आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। धन्यवाद।